हेलो फ्रेंड्स, मैं Manjit Kaur और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है HelpYourself। आज हम डिस्कस करेंगे CDP के क्वेश्चन जो CTET exam में आ चुके हैं, यानी कि आपके सामने CTET का क्वेश्चन पेपर है जो 2021 जनवरी में हो चुका है। तो पहला हमारा क्वेश्चन है, एक खेल क्रिया के दौरान चोट लगने पर रोहन रोने लगा। यह देखकर उसके पिता ने कहा, लड़कियों की तरह व्यवहार ना करो, लड़के रोते नहीं हैं। पिता का यह कथन क्या शो होता है इस पिता के इस कथन से? तो ऑप्शन है, लैंगिक रूढ़िवादिता को दर्शाता है, लैंगिक रूढ़िवादिता को चुनौती देता है, नहीं, लैंगिक भेदभाव को कम करता है, नहीं, लैंगिक समानता को बढ़ावा देता है। तो देखिए यह तीनों ऑप्शन जो लास्ट वाले हैं इनमें से कोई सही नहीं हो रहा। तो इसका आंसर है लैंगिक रूढ़िवादिता को दर्शा रहा है, यानी कि वह लड़का और लड़की में भेदभाव कर रहा है। तो इसका आंसर ये होगा फर्स्ट कि लैंगिक रूढ़िवादिता को दर्शा रहा है। फिर हमारा सेकंड क्वेश्चन है, इन ए प्रोग्रेसिव क्लासरूम, यानी कि एक प्रगतिशील कक्षा में क्या होता है? तो ऑप्शन है हमारे, अध्यापक को अटल पाठ्यक्रम का पालन करना चाहिए, विद्यार्थियों को प्रतिस्पर्धा पर बल देना चाहिए, ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए, विद्यार्थी को उनके एकेडमिक अंकों के आधार पर नामांकित करना चाहिए। तो इनमें से सबसे अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि हम देखिए ना तो बच्चे में हम कंपटीशन जैसा काम फोकस कर सकते हैं, ना ही हम अध्यापक के ये अटल पाठ्यक्रम पालन करना सही है, और ना ही यहाँ पे एकेडमिक अंकों का आधार पर हम नामांकित कर सकते हैं। तो इसका सही ऑप्शन आंसर है ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करना, क्योंकि हमें बच्चे को एक क्लास में, प्रोग्रेसिव क्लासरूम में ऐसे मौके देने चाहिए जहाँ से बच्चा अपने ज्ञान में बढ़ोतरी कर सके, जहाँ से बच्चा अपने ज्ञान की संरचना कर सके। अब देखते हैं थर्ड क्वेश्चन। एक यह क्वेश्चन है, एक गतिविधि के दौरान छात्रों को संघर्ष करते देख एक अध्यापिका बच्चों को संकेत और इशारे जैसे क्या, क्यों, कैसे प्रदान करने का फैसला लेती है। तो लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार अध्यापक की यह योजना क्या दर्शाती है, क्या कर रही है अध्यापिका यहाँ पर? तो ऑप्शन देखते हैं, बच्चों की अधिगम के लिए अनुत्प्रेरित निष्प्रेरित करेगी और अधिगम के लिए पाठ या आधारभूत संरचना का काम करेगी, छात्रों में प्रत्याहार निकास प्रवृत्तियां पैदा करेगी, अधिगम की प्रक्रिया में अर्थहीन होगी। तो देखिए ये क्वेश्चन है जो हिंदी में दिए गए हैं ऑप्शन। हिंदी में आपको ना समझ में आए तो आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, क्योंकि साथ साथ में इंग्लिश में भी आपको ऑप्शन और क्वेश्चन दोनों ही नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ पे बात हो रही है लेव वाइगोत्स्की का सीधा नाम आया है, तो हम अगर हिंदी में देखें तो शायद ना समझ में आए। यहाँ पर देखिए इंग्लिश में सेकंड में आपको दिखा रखा है स्कैफोल्डिंग। तो ले, लेव वाइगोत्स्की की दो तीन चीज़ें ही बहुत इंपॉर्टेंट थी, स्कैफोल्डिंग एंड जोन प्रॉक्सिमल यानी कि GDP.
तो यहाँ पे क्या कर रही है टीचर, सहायता दे रही है। तो सहायता किस में दी जाती है, स्कैफोल्डिंग में। इसका आंसर सीधा आंख बंद करके आप लगा सकते हैं, as a act as a scaffolding for learning, यानी कि इसका आंसर हो गया सेकंड। फिर हम देखते हैं हमारा इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन। तो फोर्थ क्वेश्चन में क्या कहा गया है, फोर्थ क्वेश्चन है बच्चों के समाजीकरण के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है। तो इनमें से हम देखते हैं चारों में से कौन सा कथन सही है। पहला क्वेश्चन है, आंसर में ऑप्शन में हमारा है विद्यालय समाजीकरण का एक द्वितीय यानी कि सेकेंडरी Socialization एजेंट है और फैमिली इसमें पहला एजेंट होता है। तो देखिए बिल्कुल पहली बात ही बिल्कुल सही है, लेकिन फिर भी हमें सारे ऑप्शन पढ़ने चाहिए क्योंकि कई बार हम ओवर कॉन्फिडेंस होकर बाकी ऑप्शन को नहीं पढ़ते और हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो बाकी क्वेश्चन में क्या कह रखा है ऑप्शन में, विद्यालय समाजीकरण का एक प्राथमिक कारक है, नहीं, विद्यालय प्राथमिक कारक नहीं है। यही इन्होंने कह रखा है समकक्षी समाजीकरण के द्वितीय कारक है, ये भी सही नहीं है। फिर थर्ड ऑप्शन में क्या रखा है, समकक्षी यानी कि जो पीयर होते हैं उनके, वह समाजीकरण के प्रथम कारक है, तो यह भी गलत हो रहा है। तो फोर्थ हमारा कहता है कि परिवार एवं जनसंचार दोनों ही समाजीकरण के द्वितीय कारक हैं, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन पहला ही बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पर हमने देखा कि परिवार तो होता है हमारा प्राथमिक कारक यानी कि प्राइमरी एजेंट है Socialization का, और स्कूल हमारा सेकंड एजेंट होता है Socialization का। अब देखते हैं हमारा फिफ्थ क्वेश्चन, जब बुद्धि के बारे में है तो क्वेश्चन है बहुबुद्धि का सिद्धांत जोर देता है, यानी कि बहुबुद्धि के सिद्धांत जो हमने पढ़ चुके हैं हमें Intelligence Theory में, उनमें से ये कौन सा ऑप्शन इसके ऊपर ज़्यादा जोर दे रहा है, ज़्यादा ठीक दर्शा रहा है। तो ऑप्शन है बुद्धि लब्धि केवल वस्तुनिष्ठ परीक्षणों द्वारा ही मापी जा सकती है। सेकंड ऑप्शन है एक आयाम में बुद्धि अन्य सभी आयामों में बुद्धिमत्ता निर्धारित करती है। थर्ड हमारा है बुद्धिमत्ता की भिन्न दिशाएं हैं, दशाएं हैं। और फिर है बुद्धिमत्ता में कोई व्यक्तिगत भिन्नता नहीं होती। तो इनमें से according to multiple intelligence emphasis करता है ऑप्शन नंबर थ्री। यहाँ पे हमारा तीसरा क्वेश्चन सही है क्योंकि बुद्धि मल्टीपल इंटेलिजेंस कहता है कि इंटेलिजेंस की बहुत सारी फॉर्म होती है, बहुत ही तरह की इंटेलिजेंस होती है अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी। फिर हम देखते हैं, देखिए हमारा सिक्स क्वेश्चन फिर से कोलबर्ग के बारे में आया है। पहले वाला हमारा विगोत्स्की था, तो अब देखिए कोलबर्ग की थ्योरी भी हमने पढ़ रखी है। तो क्वेश्चन क्या कहता है, चलिए देखते हैं। क्वेश्चन है लॉरेंस कोलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किसी कार्य को इसलिए करना क्योंकि दूसरे इसे स्वीकृत करते हैं, नैतिक विकास के डैश चरण को दर्शाता है। यानी कि जो लॉरेंस की हमने थ्योरी पढ़ी थी उसमें हमने तीन पढ़ी थी स्टेज, और तीन लेवल हमने पढ़े थे और सिक्स स्टेज थी। तो उसमें इसने पूछ रखा है कि कौन से स्टेज में या कौन से लेवल में बच्चा यह सोचता है कि मैं किसी काम को इसलिए करूं क्योंकि यह बाकी लोगों को स्वीकृत है, बाकी लोग इसको सम्मान देंगे, बाकी लोगों के लिए सही है। तो देखिए इसमें ऑप्शन है pre conventional, conventional, post conventional या फॉर्मल कन्वेंशनल। तो देखिए फॉर्मल कन्वेंशन तो इसकी स्टेज थी ही नहीं, तो हमने तीन स्टेज देखी थी, तो तीनों में से इसका सही आंसर होगा नंबर टू, क्योंकि यहाँ पर कन्वेंशनल में बच्चा यह सोचता है गुड बॉय और गुड गर्ल वाली और समाज के जितने भी रूल होते हैं उनका सम्मान करता है, तो यह इसलिए बच्चा कार्य करता है कि बाकी मेरे कार्य को प्रोत्साहित करेंगे, अच्छा मानेंगे, मुझे अच्छा बच्चा बताएंगे, इसलिए क्योंकि औरों को स्वीकृत होता है इसलिए यह कार्य करता है। तो ऑप्शन इसमें हो गया नंबर टू। सेवन क्वेश्चन देखिए लेव विगोत्स्की का फिर से क्वेश्चन आ गया है। तो यह क्वेश्चन क्या कहता है, क्या पूछ रहा है यह, लेव विगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य यानी कि पर्सपेक्टिव अधिगम प्रक्रिया में डैश के महत्व पर जोर देता है। तो देखिए हमने थ्योरी पढ़ी है सोशल कल्चरल पर्सपेक्टिव, लिखा भी आया हुआ है, तो इसमें हम सीधा सीधा बता सकते हैं, इसमें ज़्यादा सोचने की बात नहीं है। तो इसका आंसर होगा नंबर वन, क्योंकि यहाँ पर कल्चरल टूल के बारे में या सोशल इंटरेक्शन के बारे में ज़्यादा बात की गई है और संस्कृति के बारे में, तो इसका आंसर होगा फर्स्ट। फिर हम देखते हैं एट क्वेश्चन, यह है जीन पियाजे के बारे में, जो कि बहुत ही इसके बारे में क्वेश्चन आते ही रहते हैं लगातार। देखिए दो क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो क्वेश्चन है हमारा, जीन पियाजे अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं के रूप में वर्णित करते हैं। आप सा, साथ ही साथ में इंग्लिश में भी देख सकते हैं कि क्या पूछा गया है। इसमें पूछा गया है कि अपने संज्ञानात्मक विकास में संज्ञानात्मक संरचनाओं को यानी कि क्या करते हैं, कॉग्निटिव स्ट्रक्चर, तो किस में उन्होंने शो किया है कॉग्निटिव स्ट्रक्चर उन्होंने या संज्ञानात्मक संरचना किसके नाम में वर्णित किया है, तो हम आंख बंद कर लगा सकते हैं इसका भी, क्योंकि उन्होंने स्कीमा पर ज़्यादा फोकस किया है, तो इसका आंसर हुआ स्कीमा। फिर हम देखते हैं नंबर नाइन्थ क्वेश्चन, यह भी जीन पियाजे के बारे में है। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक यानी कि पोस्ट प्री ऑपरेशनल, पूर्व की बात की गई है, प्री ऑपरेशनल अवस्था में विकास का मुख्य गुण क्या है। देखिए हमने जो जीन पियाजे की थ्योरी पढ़ी थी, हमने पढ़ा था कि हर स्टेज में बच्चे की उन्होंने कैरेक्टरिस्टिक बताई हुई हैं कि कौन से स्टेज में क्या होता है, कौन से स्टेज में क्या होता है, कौन से चेंजेस आते हैं। तो यहाँ पे बात हो रही है प्री ऑपरेशनल स्टेज की। तो देखिए इनमें से चारों में से कौन सा गुण ऐसा है जो इस अवस्था के लिए अप्रोप्रिएट होगा। तो ऑप्शन है हमारे अमूर्त सोच का विकास नहीं, अमूर्त सोच का विकास कब होता है, हमारी लास्ट वाली स्टेज में। और फिर लिखा गया है विचार सोच केंद्रीकरण। थर्ड हमारा है हाइपोथेटिक डिडक्टिव थिंकिंग, तो हाइपोथेटिक ये भी हमारी बिल्कुल लास्ट वाली स्टेज में आती है।
और फिर है संरक्षण और पदार्थों के क्रमबद्ध करने की प्रक्रिया। तो इसमें सही आंसर हमारा होगा कि बच्चा क्या करता है इसमें नंबर नाइन क्वेश्चन में टू ऑप्शन हमारा सही होगा कि विचार या सोच में केंद्रीकरण करता है बच्चा इस स्टेज में। नंबर टेन क्वेश्चन हमारा है विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है। तो विकास के यानी डेवलपमेंट के बारे में हमें बताना है कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। तो ऑप्शन है विकास की दर सभी संस्कृतियों में सभी के लिए समान होती है, विकास केवल विद्यालय में होने वाले अधिगम से ही होता है, यह तो बिल्कुल ही गलत है। विकास केवल बाल्यावस्था के दौरान ही होता है, ये भी बिल्कुल गलत है क्योंकि विकास तो लाइफ टाइम प्रोसेस है। फिर इसने कहा है कि विकास बहुआयामी होता है। तो देखिए अगर हम देखें तो हम दो में ऑप्शन में कंफ्यूज हो सकते हैं, एक तो फर्स्ट वाला और एक लास्ट वाला, यानी कि वन एंड फोर में अगर हम देखें तो दोनों में से अप्रोप्रिएट बिल्कुल सही ऑप्शन कौन सा होगा कि विकास मल्टी डायमेंशन है, विकास की कोई एक अवस्था या एक आयाम नहीं है, यह बहुआयामी है। तो यह इसका आंसर होगा। नंबर इलेवन, नंबर इलेवन कहता है कि जन्म से, जन्म से यानी कि बच्चे के बॉर्न से लेकर बर्थ से लेकर किशोरावस्था तक तो बच्चा जाता है तो वह कौन से क्रम में जाता है। तो देखिए सामने आपको जीन पियाजे की ही सारी अवस्थाएं देखने को मिल रही हैं स्टेज के नाम। तो जीन पियाजे की थ्योरी हमने पढ़ी है तो हम इजीली हम बता सकते हैं सबसे पहले बच्चा कौन से स्टेज में आता है, सेंसरी में, फिर बच्चा आता है कंक्रीट में और एब्स्ट्रैक्ट में। अगर आप कंक्रीट और एब्स्ट्रैक्ट में कंफ्यूज हो जाते हैं तो आप देखते हैं जो लास्ट वाली स्टेज होती है उसमें बच्चा एब्स्ट्रैक्ट आती है बच्चे में, तो हम ऐसे इसमें अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो पहला ही ऑप्शन हमारा सही है, हमें और ऑप्शन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे जन्म से किशोरावस्था तक जाने की बात हुई है। फिर हमारा है नंबर ट्वेल्व क्वेश्चन, एक प्रगतिशील कक्षा। देखिए प्रोग्रेसिव पर यह सेकंड क्वेश्चन है। एक प्रोग्रेसिव कक्षा में व्यक्तिगत भिन्नता को किस प्रकार देखा जाना चाहिए। नंबर वन कि अधिगम की प्रक्रिया में बाधा है। नंबर टू अध्यापक के पक्ष पर असफलता। नंबर थ्री योग्यता आधारित समूह बनाने का मानदंड। नंबर फोर अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की परियोजना के लिए महत्वपूर्ण। तो देखिए जहाँ पर व्यक्तिगत भिन्नता आ जाती है तो उसके लिए हमें नेगेटिव नहीं डालना है। देखिए पहले दो में तो बिल्कुल ही नेगेटिव हो रहा है कि बाधा है या फिर असफलता है, तो दोनों नेगेटिव वे में जा रहे हैं, तो ये दो ऑप्शन तो बिल्कुल ही हट गए हैं हमारे। नंबर थ्री क्या कहता है कि हमें समूह में बांटने का मापदंड है, तो हम बच्चों को उनकी एबिलिटी के आधार पर ग्रुप में नहीं बांटते हैं। हम क्या करते हैं, इसको क्या मानेंगे हम कि व्यक्तिगत भिन्नता है तो यह है important for planning of teaching learning process. तो यह हमारा हो गया फोर्थ क्वेश्चन सही, फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही है इस क्वेश्चन का। फिर आता है एक समावेशी कक्षा में, एक समावेशी कक्षा में डैश पर जोर होना चाहिए। तो जो एक समावेशी कक्षा होती है यानी कि इंक्लूसिव क्लासरूम होता है, उसमें किस पर फोकस होता है? तो चलिए देखते हैं, परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गोल पर या अभिवेदी समरूपी निर्देशों पर, सामाजिक पहचान के आधार पर छात्रों में अलगाव बिल्कुल भी नहीं, हर बच्चों के सामर्थ्य के सामर्थ्य को अधिगम अधिकतम करने के अवसर प्रदान करना। तो बिल्कुल हमारा यह क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा वह है नंबर फोर, कि हम क्या करेंगे, बच्चे को उनके सामर्थ्य के आधार, उनकी एबिलिटी के आधार पर अपॉर्चुनिटी देंगे, अवसर प्रदान करेंगे अधिकतम। तो ये हमारा ऑप्शन हो गया बिल्कुल सही, फोर्थ। फिर आता है दिव्यांगजन, दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 के अनुसार निम्न में से किस शब्दावली का उपयुक्त, किस शब्दावली का प्रयोग उपयुक्त है? यानी कि हम दिव्यांगजन होते हैं जो जिन्हें स्पेशल एबिलिटी होती है, उनके लिए हम कौन सा वर्ड सही यूज़ कर सकते हैं 2016 के अकॉर्डिंग, एक्ट जो हुआ था हमारा 2016 उसके अकॉर्डिंग। तो ऑप्शन है मंदित छात्र, विकलांग छात्र, छात्र जिसे शारीरिक दिव्यांगता है, छात्र जिसका अशक्त शरीर है। तो देखिए इसमें हमने क्या वर्ड यूज़ हुआ, दिव्यांग यूज़ हुआ था, तो इसमें दिव्यांगता यानी कि नंबर थ्री ऑप्शन बिल्कुल सही है इसका आंसर। फिर हम देखते हैं नंबर फिफ्टीन क्वेश्चन पे क्या दिया गया है। फिफ्टीन क्वेश्चन, तो क्वेश्चन क्या कहता है, अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों की ज़रूरत को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या नहीं करना चाहिए। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा है क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि नहीं पर बिल्कुल फोकस हुआ है। कई बार हम एग्जाम में नहीं नहीं देखते और कई बार हम एग्ज़ाम में ये देखना भूल जाते हैं कि हमें नहीं पूछा गया है, तो हम क्वेश्चन बिल्कुल ही आंसर चेंज कराते हैं, हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो यहाँ पर नहीं पूछा गया है तो ऑप्शन देखते हैं, दृश्य श्रव्य सामग्री का इस्तेमाल करना, तो बिल्कुल हम इसका इस्तेमाल करके बच्चे में जो प्रॉब्लम आ रही है उनको सॉल्व कर सकते हैं। फिर कहता है संरचनात्मक शिक्षार्थी उपागमों का इस्तेमाल करना, तो यह क्वेश्चन, यह आंसर देखते हैं आगे है या नहीं। फिर हम देखते हैं थर्ड ऑप्शन क्या कहता है, व्यक्तिगत शैक्षिक योजना बनाकर, इससे भी हम सॉल्व कर सकते हैं। फिर है शिक्षा शास्त्र तथा शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का उपयोग। तो देखिए हम बच्चों की जो कठिनाई हो उसके लिए जटिल जो बच्चों को समझ में नहीं आएगी तो हम उसका यूज़ करेंगे तो उसका फ़ायदा क्या होगा। तो यहाँ ऑप्शन है number four is our answer. तो पंद्रह का क्वेश्चन का ऑप्शन हो गया सीधे सीधे नंबर फोर। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं सृजनात्मकता की पहचान का प्रमुख लक्षण, यानी कि एक क्रिएटिविटी, उसके लिए हम कौन, उसकी आइडेंटिटी हम कैसे कर सकते हैं, कौन से ऑप्शन से कर सकते हैं। तो देखिए लो कॉम्प्रिहेंशन। तो जो क्रिएटिव होते हैं उनमें लो कॉम्प्रिहेंशन नहीं होती। फिर है डाइवर्जेंट थिंकिंग, फिर होती है हाई, इसने करके हाइपर एक्टिविटी यानी कि अति सक्रियता, या फिर है असक्तकर्ता। तो इन चारों में से सबसे बेस्ट जो ऑप्शन है वह है अपसारी चिंतन, क्योंकि जो क्रिएटिव थिंकिंग वाले होते हैं, जो क्रिएटिव को हम आइडेंटिफाई करते हैं, उनका जो मेन जो होती है वो होती है अपसारी चिंतन, कि यह जो बच्चे होते हैं बहुत ही ज़्यादा सोचते हैं और बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट तरीके से सोचते हैं। तो आंसर हमारा हो गया नंबर टू, डाइवर्जेंट थिंकिंग। फिर हम देखते हैं नंबर सेवनटीन क्वेश्चन क्या कहता है। तो यह क्वेश्चन है, विविध पृष्ठभूमियों के अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को क्या करना चाहिए? In order to address learners from diverse backgrounds a teacher should. तो क्या करना चाहिए? विविधता संबंधी मुद्दों पर बातचीत टालनी चाहिए, यानी कि अवॉइड करने की बात कही है इसमें। फिर नंबर टू, विविध विन्यासों के उदाहरण लेने चाहिए, यानी कि एग्जाम्पल लेने चाहिए उसे। फिर कह रखा है नंबर थ्री, सभी के लिए मानकीकृत यानी कि स्टैंडर्डाइज्ड असेसमेंट फॉर ऑल। फिर कहा है नंबर फोर, ऐसे कथनों का इस्तेमाल करना चाहिए जो नकारात्मक रूढ़िबद्ध धारणाओं को मजबूत करते हैं। तो देखिए ये फोर्थ ऑप्शन तो बिल्कुल हट गया हमारा और वन वाला ऑप्शन भी बिल्कुल हट गया। अब देखते हैं हम दूसरे और तीसरे में से कौन सा हमारा आंसर बनता है। तो देखिए यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन है विविध विन्यासों यानी कि draw example from diverse setting, तो यह ऑप्शन बिल्कुल सही है, यही हमारा आंसर है। नंबर एटीन, एटीन क्या कहता है क्वेश्चन, समस्या समाधान, समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है, यानी कि फैसिलिटेटेड किया जा सकता है किसके द्वारा। नंबर फोर ऑप्शन हम देखते हैं चारों के चारों, लगातार अभ्यास या क्रियान्वयन पर जोर देकर, समस्याओं के हल हेतु अटल प्रक्रिया के इस्तेमाल को बढ़ावा देकर, या फिर समरूपों के इस्तेमाल को बढ़ावा देकर, या विद्यार्थियों में डर की भावना पैदा कर कर। तो डर की भावना तो हम बिल्कुल भी नहीं पैदा कर सकते, तो इसमें से सही ऑप्शन जो हमारा होगा वह है number three, encouraging use of analogies. तो फिर हम देखते हैं नंबर हमारा नाइनटीन्थ क्वेश्चन क्या कहता है। यह क्वेश्चन पूछ रहा है अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है। बच्चों को दंड देकर, जी नहीं, पनिशमेंट तो बिल्कुल ही रोक लगा हुआ है। फिर कहा गया है focus focusing on mastery oriented goal. फिर नंबर थ्री पे कहा गया है giving very easy task to children. फिर कहा गया है फोकसिंग ऑन रोट मेमोराइजेशन। तो देखिए रोट मेमोराइज यानी कि रोट लर्निंग तो हमने पहले ही बंद कर रखी है, ये हम करवा ही नहीं सकते बच्चों को, मीनिंगफुल लर्निंग हमें करवानी होती है।
तो रहे दो ऑप्शन, तो देखिए मास्टरी और दूसरा है इजी टास्क देकर। तो यहाँ पर कहा गया है motivate to learn can be sustained. तो इसका जो सही आंसर होगा नाइनटीन क्वेश्चन का, तो वह होगा नंबर टू, कि हमें मास्टरी ओरिएंटेड गोल रखने होते हैं, उन पे जो फोकस करना होता है। तो नंबर टू हम देखते हैं शेम यानी कि शर्मिंदगी। तो किससे साथ रिलेट हो रहा है यह? शर्मिंदगी का संज्ञान से कोई संबंध नहीं है। शर्मिंदगी यानी कि शेम का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। फिर कहते हैं शर्मिंदगी बच्चों को अधिगम हेतु अभिप्रेरित करने के लिए बहुत प्रभावशाली है, नहीं। फिर कहते हैं शर्मिंदगी के भाव को अध्यापन अधिगम में बारंबारता पैदा करना चाहिए। तो देखिए इससे सही जो ऑप्शन है कि शर्मिंदगी यानी कि शेम किसी भी बच्चे के लिए, किसी भी इंसान के लिए सही नहीं होती। तो इसका जो ऑप्शन है नंबर टू कि शर्मिंदगी का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, तो यह बिल्कुल सही ऑप्शन है। तो हमारा आंसर हुआ नंबर टू। फिर देखते हैं ट्वेंटी वन क्वेश्चन में क्या कहा गया है। ट्वेंटी वन क्वेश्चन कहता है निम्न में से अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम कौन सा है, यानी कि एक effective mode of teaching learning कौन सा है। रोट लर्निंग यानी कि रोट मेमोराइजेशन ऑफ कंटेंट, ये तो बिल्कुल भी नहीं है। फिर है संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना, तो यह क्वेश्चन देखते हैं आगे और क्या है। बिना विश्लेषण के अवलोकन करना, तो बिना ऑब्जर्वेशन या बिना विश्लेषण तो हम कर ही नहीं सकते। फिर है इमिटेशन और रिपीटेशन यानी कि नकल और दोहराना या अनुकरण। तो इसका जो आंसर है सही वह है नंबर टू ऑप्शन कि संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना, यानी कि जब हम exploration of relationship between concept, जब हम कनेक्शन जोड़ते हैं किसी के बीच में, रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करने की कोशिश करते हैं, उनसे याद करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, तो एक प्रभावशाली मोड होता है यह टीचिंग का। नंबर ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू कहता है एक अध्यापक को दिए गए एक अध्यापक को दिए गए किसी क्रिया कार्यकलाप में छात्रों की विभिन्न त्रुटियों का विश्लेषण करना चाहिए, क्योंकि क्यों करना चाहिए? इसके आधार पर वह दंड की मात्रा निर्धारित कर सकता है, नहीं, क्योंकि हमें पनिशमेंट तो देना ही नहीं है।
नंबर टू कहता है त्रुटियों की समझ अध्यापक अधिगम प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है। नंबर थ्री कहता है इसके आधार पर वह ज़्यादा त्रुटियां करने वाले छात्रों को दूसरों से अलग कर सकती है, नहीं। तीसरा फोर्थ कहता है अधिगम केवल त्रुटियों के शोधन पर निर्भर करता है। तो देखिए इन चारों में से तीनों तो नेगेटिव एस्पेक्ट हो रहे हैं, तीनों तो नेगेटिव वे में जा रहे हैं, सिर्फ सेकंड ही है हमारा जो पॉजिटिव वे में जा रहा है। तो जब हम कंफ्यूज हो जाते हैं ऑप्शन में तो हमें ये देखना है कि कौन सा नेगेटिव वे में जा रहा है, कौन सा पॉजिटिव में जा रहा है। तो यहाँ पर कहा गया है understanding of errors are meaningful in the teaching learning process. तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है हमारा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं ट्वेंटी थ्री, इसमें कहा है बच्चों को सीखने में कठिनाई होती है जब, कब होती है कठिनाई? जब बच्चे सूचनाओं को अलग अलग टुकड़ों में प्रस्तुत करा जाए बच्चों के सामने, या फिर वो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित हों। देखिए आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होंगे तो बच्चों में कठिनाई तो कम आएगी। फिर है नंबर थ्री, अधिगम सामाजिक संदर्भ हो या फिर विषय वस्तु में बहुरूपों में प्रस्तुत किया गया हो। तो यहाँ पर आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर वन कि अगर हमें उनके सामने अलग अलग रूप से अलग अलग टुकड़ों टुकड़ों में हम चीज़ें उनके सामने रखेंगे तो उन्हें जो कनेक्शन जो उनके साथ में बिठाना होता है वो कनेक्शन उनका नहीं हो पाएगा। जैसे हमारे गेस्टाल्ट कहते हैं कि हमें जो भी इंफॉर्मेशन देनी है एज ए होल देनी है, टुकड़ों में नहीं देनी, तो ये उसके अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही है। फिर है ट्वेंटी फोर, अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था कौन सी होती है? तो क्या होती है? जब हाई अराउजल हो, हाई फियर हो, यानी कि फियर तो होना ही नहीं चाहिए स्टडी में, तो ये क्वेश्चन हो गया बिल्कुल गलत। फिर कहते हैं लो अराउजल हो और हाई फियर, फियर यानी कि उच्च भय हो, तो यह अब उच्च भय तो हो ही नहीं सकता, तो भय के आधार पर भी हम इसको निकाल सकते हैं। फिर कहा गया है संतुलित योजना कोई भय नहीं, तो यहाँ पर ये ऑप्शन है क्योंकि भय तो यहाँ पर बिल्कुल ही नीचे कर दिया गया, कोई भय नहीं है। फिर है कोई उत्तेजना नहीं और कोई भय नहीं, तो देखिए अगर कोई उत्तेजना नहीं होगी तो भी स्टडी में दिक्कत आ सकती है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन जो है नंबर थ्री, यह बिल्कुल सही है कि संतुलित हो अराउजल और हमारा कोई भय भी ना हो, तो यह आंसर बिल्कुल सही है। नंबर ट्वेंटी फाइव, इसमें क्या पूछा गया है? अधिगम का संरचनात्मक विचार यह सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में क्या होता है, ज्ञान की संरचना में बच्चों की कोई भूमिका नहीं होती, नहीं होती है भूमिका। नंबर टू, बच्चे पूर्ण रूप से वयस्कों पर निर्भर रहते हैं। नंबर थ्री, बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं। नंबर फोर, बच्चे पूर्ण रूप से पाठ्यक्रम पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर रहते हैं। तो देखिए इसका आंसर है बच्चे सक्रिय रूप से भूमिका निभाते हैं। और यह किसने कहा था कि बच्चे एक्टिवली एक्टिव रोल निभाते हैं, एक्टिव रोल प्ले करते हैं, यह कहा था जिन पियाजे ने। तो हमारा आंसर हुआ बच्चे एन एक्टिव रोल इन संरचना में जो भी है कंस्ट्रक्ट देयर नॉलेज। फिर कहा गया है नंबर 26 क्वेश्चन कहता है अधिगम के लिए निम्न में से कौन सी धारणा उपयुक्त है। तो हमारे ऑप्शन हैं ability is improvable, number two है ability is fixed, number three है effort don't make any difference, number four failure is uncontrollable. तो नंबर 26 क्वेश्चन का हमारा आंसर है नंबर वन। क्वेश्चन हमारा इसका हो गया इम्प्रूवेबल, यानी कि एबिलिटी इम्प्रूवेबल सही है, उपयुक्त है इस चीज़ के लिए। फिर है ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, निम्न में से कौन सी निम्न में से कौन सी परिपाटी विद्यार्थियों में संकल्पनात्मक समझ में बढ़ोतरी करने में सहायता करती है। तो ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन का ऑप्शन देख लेते हैं हम, competition, text book centre pedagogy, frequency examination या इंक्वायरी एंड डायलॉग। तो सीधा सीधा इसका आंसर हमें पता चल रहा है कि इसका आंसर होगा नंबर फोर। तो फोर ऑप्शन इसका सही है कि यहाँ पे इंक्वायरी और डायलॉग बच्चों को देने चाहिए, यह होना चाहिए। फिर है नंबर ट्वेंटी एट। तो ट्वेंटी एट क्वेश्चन कहता है एक कार्य के दौरान एक कार्य के दौरान साइना स्वयं से बातें कर रही है कि वह कार्य किस प्रकार किस प्रकार प्रगति कर सकती है। ले वाइगोत्स्की की भाषा और चिंतन सोच के बारे में दिए गए विचार के अनुसार इस तरह का व्यक्तिगत वाक यानी कि private speech is an sign of, यानी कि क्या दर्शाता है उसका खुद से बातें करना। तो लेव वाइगोत्स्की ने प्राइवेट स्पीच के बारे में बात की थी अपनी थ्योरी में, तो उनके अकॉर्डिंग क्या कहते हैं, क्या कॉग्निटिव इमेच्योरिटी दर्शाता है? नहीं। सेल्फ रेगुलेशन, ईगोसेंट्रिक सेंट्राइजेशन और फिर है साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर। तो ये साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर भी नहीं है, ना ही यह ईगोसेंट्रिज्म यानी कि आत्मकेंद्रितता है और ना ही यह संज्ञान अपरिपक्वता है। तो इसका ऑप्शन का आंसर हुआ स्वनियमन, यानी कि सेल्फ रेगुलेशन के लिए बच्चे खुद से बातें करते हैं अपने आप से। और फिर देखते हैं नंबर ट्वेंटी नाइन, मूल्यांकन पद्धतियाँ मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य होना चाहिए, यानी कि evaluation practices should aim at, क्या कहा गया, विद्यार्थियों को नामांकित करना नहीं, योग्यता आधारित समूहों में विद्यार्थियों को विभाजन करना नहीं, हम बच्चों को समूह में विभाजन नहीं कर सकते। नंबर थ्री है विद्यार्थियों की जरूरत एवं आवश्यकताओं को पहचान करना, यह सही है। नंबर फोर पुरस्कार वितरण हेतु उच्च अंक प्राप्त करने के लिए विद्यार्थियों की पहचान करना, यह भी सही नहीं है। तो ऑप्शन हमारा थर्ड यहाँ पर सही है।
फिर है थर्टी एंड लास्ट क्वेश्चन हमारा CDP का, बच्चों के विकास की व्यक्तिगत भिन्नताओं को किस पर प्रतिरोपित किया जा सकता है, यानी किस पर एट्रीब्यूट किया जा सकता है? तो हेरिडिटी, एनवायरनमेंट, ना तो हेरिडिटी और ना एनवायरनमेंट, और फिर फोर्थ ऑप्शन हमारा अनुवांशिक, यानी कि हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट दोनों पर। तो इसका सीधा सीधा आंसर है हमारा नंबर फोर। तो यह तो थे हमारे CDP के क्वेश्चन जो CTET में आए हुए हैं। CTET का आपका ये क्वेश्चन पेपर है लेवल वन का। इससे आने वाली वीडियो में हम और भी क्वेश्चन लेंगे और उनको सॉल्व करेंगे। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर के साथ में। तब तक के लिए guys bye bye, take care.